अच्छा गवर्बेन, हम चलते, सबर करनो सबर करने के अलावाब नहीं क्या गया लेकिन रिष्टेदारों ने ऐसा दगा दिया कि मुझसे मेरा बेटा छीन लिया हुआ हम कुछ समझे नहीं, कैसा दगा, किसने दिया दोका घजाना, ओ घजाना, घजाना जी वफों, तेकरियों महमान आये हुए, चाय बना के लाओ इन लों के लिए लो, अब सुनो, मेरा बेटा शाहिद मरूम मरूम कहते हुए, कैसे दिल हलक में आ जाता है मेरा ना वाब साब की बेटी शमा का हाथ मांगा था मैने हा, सुना था हमने भी और ये भी सुना ओगा क्यों उन्होंने इंकार कर दियो लेकिन नावाब साब जनहें को सोच कर दियो बहन, नावाब साब की घर में एक नहीं चलती जवान बेटियां हैं, और वो भी हाथ से निकली जा रही हैं सिरफ शमा की सुनते हैं और मैंने तो ये भी सुना है कि शमा कर चक्कर चल रहा है किसी के साथ देखने में तो शमा बहुत माफूम लगती है मेरी बेहन सिर्फ देखने में नहीं, मुमासूम है तुम्हें किसने काज बड़ों के लीज में बोलने के लिए हाँ फुपवजी मैं अपनी बेहन शमा के लिए बोली हूँ परना आप जो मर्जी बाते करें लाजमी है, वही तुम्हारी बेहन है, तुम तरफदारी नहीं करोगी तो कौन करेगा जाओ इन लों के लिए चाह लेकर आओ अरे रहने दो बस बहन, मौत मयत वाले गर में बोज़ बनना अच्छा नहीं लगता बस हम चलते हैं अच्छा भंभी चलते हैं अच्छा गोहर आपा अब हम इजाज़त दी जी, हम चलते हैं, अपता खयाल रखिएगा अल्ला पाक आपको सब बढ़ दे पुपो जी मुझे आपसे बात करनी है बोलो यह क्या किया आपने है? क्या कर दिया? कौन से नवाब हांदान की बगडिया नोचली है मैंने आपने मेरी बहन शमा पर बहतान लगाया है मैरे अबबाजी की घर के जो को चाना है आपने मेरे सामने जबान मत चलाओ यह सब कुछ करके आपको क्या हासिल होता है बताए मुझे मैं शाहिद का बदला लेना है मैंने अबबाजी नव बहुत अच्छा जो शाहिद और शमा के रिष्टे से इंकार कर दिया पकपास मत करो तुम बोलूगी मैं मैं आज आपको बताती हूं कि मेरी बहन शमा का और आपके बेटे का कोई जोड़ नहीं था शमा पड़ी थी समझदाल और आपका बेटा अनपल जाहिद अवारा सजा जाता और सबसे बड़ी अवारा दोस्तों में गूमता था नशा करता था वो बस कर दो मेरी सबर को मत अजमाओ गजाला तो सबर खाब लोग उसे क्या तालोग पोजी आप लोग तो जबर की बात करें जबर की आपने मेरी बेंग शमा पर तोहमत लगाई है अब तो शाहिद की खबर की मटींगी भी है और आप अपनी मौद भूल गए खौफ नहीं आता डरने लगता आपको यह सब कुछ करते हुए चली जाए आसे याई मुझे डराने वाली आने दे शकील को बताती हुना कैसी जबान चल रही है मेरे सामने दे रही है और यह नवाप और नवाप की बेगम मैं इनको करती हूँ ठी अपने जो करने रहे हैं नवाप साथ की घर में एक नहीं चलती जवान बेटियां हैं और वो भी हाथ से निकली जा रही हैं और मैंने तो यह भी सुना है कि शम्मा का चक्कर चल रहा है किसी के साथ अपने शाहिद का बदला लेना है मैंने और यह नवाप और नवाप की बेगम मैं इनको करती हूँ ठी और तुने यह क्या रोने सुरम नाग रखिय हूई हैं कितने तुन से इस गर में सौख चल रहा है अनल मुझे यह बता के तुझे शायद कि अतना दोख क्यों है है शेकी वह मारा हूँ एक मिनिट साबर कर वह यह अपनी शक्राथा थीकर के मेरे सामने चटर्ड़ पाहित का बदला नेना है मैंने पादला अबाजी नम पहुत अच्छा जो शाहिद और शमा के रिष्टेश दें इंकार कर दिया है पास मत करो तुम बोलूगी मैं